आज के वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सीकर के इत्यास की और यह जो हम जिस करता हैं कि जिकर कर रहे हैं यह है जुलाई 1938 की जो इत्यास के अंदर सीकर आंदोले नहीं सीकर एजिटेशन के नाम से जाना जाता है उसमें अंग्रेजों का राज था और जेपूर के ओपर जो उनको काफ हम पूजती है मानती है और उनकी पुन्य थिती के ओपर जो भीड़ाती है उससे आप उनकी लोगपरिता का अंदाजा भी लगा सकते हैं साथ ही जो शिकर के अंदर जितने भी स्कूल, कोले, धरम, साले हैं रंगमंच जहां राम लिल्ला होती है उसका रंगमंच की जो जगह है वो भी रावराजा कल्यान सिंग जी की बनाई हुई है तो इतने जनीत के उन्होंने काम किये थे तो उनकी जो लोगपरित है वो इस आंदोलन से जो ये मैं बता रहा हूं 1938 की घटना उसमें भी आपको पता लगेगा अंग्रेजों का रास था अंग्रेज भी चाते थे कि सेखावाटी के अंदर अपना दखल दे और दूसरा जो जेपूर के राजा थे उस टाइम सवाइमान सिंग जी दवीतिये वो ये चाते थे कि जो सेखावाटी के सेखावत है उनके अधिकारों के उपर वो चाते थे कि इनके कुछ अधिकार में अपने अंडर म विल्स तो विल्स को उन्होंने बेजा कि शेख हवाटी के अंदर एक रिपोर्ट तैयार करो और उसने विल्स ने अपनी मर्जी से ही सेख हवाटी के रिपोर्ट तैयार की कि यहां पर आप किसानों के साथ क्या होता है इस तरह कि मलब मन गढ़नत उसने एक रिपोर्ट तैया अब था क्या कि जो जेपूर के माराजा थे यानी जो जेपूर राजगराना है उसको सेखावाटी वाले अपने परिवार का मुख्या मानते थे और ये राव सेखाजी के टाइम में जब आमेर के राजा चंदर सेंजी और उनका यूद वाता आगरी और उन्होंने राव सेखाजी को शुतंत्र गोशित किया था उस टाइम भी दोनों के बीच में पैक्ट वा था कि जब भी सेखाज़ों के उपर कभी भी हमला होगा तो जेपूर साथ देगा और जेपूर पे कोई हमला होगा तो सेखाज़ों साथ देंगे तो ये तो भाही चारा था ये चलता आ रहा था और उसके बाद सेखावतों को अपने अंडर में करने के साथ। क्योंकि शेखावतों का जो मुगल बात्सा है उन से भी उनका सीधा संबन था और यहां से जो मामला हुता था यानि जो कर होता था बात सीधे निसी आप सही खाज़ाने के अंदर जमा करते थे तो जैसING जी के समय में, जैसING जिए क्या किया कि ये जो शेखावटी से कर जाता था, का ठेका ले लिया इजारा बोलते हैं, इजारा ले लिया कि बारी शेखावटी वालनों से मैं कलेक्ट करूँगा और आपको में देदूगा मुगलों के लिए भी अच्छी बात थी कि आपस में भाई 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 शल्ट लेंगे क्योंकि होता क्या था कई बार सेकावाटी के कई सासक इजारा देते नहीं थे फिर मुगलों को सेना भेजनी पड़ती थी कई बखेडे होते थे तो ये मामला होता था तो लोग ये सोच थे थे कि भी सेकावाटी बाले इनके अधीन है लेकिन अधीन थे नहीं जेपूर के सिरफ परिवार के मुख्या थे बड़े भाई थे तो उनका साथ देते थे हर मामले में बात आते हैं 1938 की गटना के उपर उस टाइम किया जो रावराजा कल्यान सिंग्जी थे उनके यहां उन्होंने अस्तक सेप करना सुरू किया पहले एक दो अंग्रेज अफसरों को उन्होंने यहां पर अपॉइंट किया अपने इसाब से करवाया विल्स की रिपोर्ट वाई उसके बाद अग्रेज दो अधिकारी थे उनको अपॉइंट मेंट करवाया तो रावराजा कल्यान सिंग्जी ने उनको माना नहीं एक्षप्ट नहीं किया तो फिर बाद में उन्होंने कैप्टेन वेब को यहां पर एजेंट बना करके बेश दिया कैप्टेन वेब भी मान सिंग्जी का आदमी था वो भी यहां पर काफी मलब उसने हरकतें की काफी गड़बड की उसने और वो हमेसा मलत सेलरी वगरा सारी सीकर ठिकाने चलेता था और जो वफदारी है वो जेपूर की या फिर प्रिटिस गवर्वेंट की करता था अब दोनुं के अंदर ये अधिकारों को लेकर के रस्ता कसी चल रही थी इस बीच में क्या वा कि सीकर के जो राजकुमार थे हर्दियाल सिंग जी उनको वो चाते थे सवाइमान सिंग जी कि मैं उनको इंग्लेंड में पढ़ओ कि मेरे साथ रहे तो कम से कम ये मेरे साब से चले और मेयो कोले से हर्दियाल सिंग जी को कैप्टेन वेब डारेक्ट ले आया वो सिकर के राजा को जची गी क्योंकि सिकर के जो राजा थे उन्होंने धरंगद्रा कोई स्टेट थी उसके राजगुमार इसे सगाई की वी थी और वे ये चाहते थे कि वही साधी से पहले में राजगुमार को इंगलेंड नहीं बेजू और वो यही पढ़ाना चाहते थे उनको जबकि जो जैपुर के माराजा थे वो ये चाहते थे कि वो अपने किसी ओर शमंदी की बेटी से शिकर के राजकुमार की साधी चाहते थे वो इन्होंने मना कर दिया कि हमारे यहां तो जो यहां की जो एक परिश्ट होती थी चार पांच लोग होते थे अलग अलग कास्ट होके वो तैय करते थे तो उन्होंने तैय कि जो जबान देदी राजा साब ने वही होना चीए अब बात ये आ गई कि चलो उस टाइम राजा माराजा दो दो तीन तीन साधियां करते थे जो यहां की जो परिश्टत थी उसने ये निर्ने दिया कि पहली साधि तो जहां धारंगदा की राजकुमारी से होगी online bonito दूसरी साधिय दें चाहें तो मानिशिक जी करवा दें अब दूसरी साधिय का मतलब होता था कि जो राजे मिलता था वो तो जो पहली राणई होती ती यानि बड़े पुत्र को मिलता था तो पहले जो साधी होगी तो पुत्र उसको पैदा होगा तो राजय तो उसके पास जाएगा लेकिन जो दूसरी जो साधी होती थी उसमें दिक्कत यह थी कि हर गराना यह चाहता था कि मेरी बेटी से जो पैदा हो वो राजकुमार वांगा राजा बने तो second वाले के लिए तो option ही नहीं होता तो ये एक विवाद का एक और कारण था तो ये विवाद इतना बढ़ गया कि जैपूर के महराजा मान सिंग जी ने शीकर के रावराजा कल्यान सिंग जी को गिर्पदार करने के लिए अपनी शेहना और पुलिस बेज़ दी अब साब जब ये पता लगा आई हैं कि शीकर की जनता को तो वो भी उन्होंने भी तैयारी कर ली तो सबसे पहले तो क्या वा कि जो शीकर गड़ के अंदर तीन जार शिपाईते राजपूत और काईम खानी मुश्लिम उन्होंने अपनी मोडचा बंदी कर ली उपर जो छोटे मोड़े उनके पास जितनी भी तोपें थी वो गड़ के उपर उन्होंने तेनात कर दी और जो मुखे दरवाजे होते थे उनके उपर गरम पाणी के कड़ाई लगा दिये गरम तेल करने लग गए कि यहां से जोगे तरहां किミदा जी पक्स के अंदर एक चुट हो गई गा Ahora उसे जथे के जथे आने लगे जिसके अलब कि इसके हाथ में किसी का लठ है किसी के अवह रह ενाद में जथे आरा करे और उन्होंगे एक गड़ को चारों तरब से घेड़ लिया, मतलब उन्होंने एक शुरुक्षा की एक लेयर और बना दी, मतलब अंदर तो सेनिक थे, सेनिकों के बहर जनता तेनात हो गई, कि सबसे पहले सेनिक तो बाद में लड़ेंगे सिकर के, उससे पहले जैपूर की जो फोज या अंग पूत है, वो सारे के सारे मेरोलिशे रिंगस है और रिंगस से ट्रेन भर करके वो शिकर कूच करने लगे, अब अंग्रेजों ने क्या किया कि जो गोरियां स्टेसन है, उसके उपर जो डिबे थे रेल के उन पर लोक लगा दिया, और जैसे ही वो ट्रेन शिकर पहुंची, तो फाइरिंग शुरू कर दी उनके उपर, मतलब ताला लगा वे बार से हैं और फाइरिंग शुरू कर दी, तो एक नातूसर के थे बिर्जू सिंग जी, उन्होंने उनके पास बंदूग थी और उन्होंने गोली चलाई, तो उस समें आई जी था यंग, तो आई जी यंग के टौप को छू करके वो गोली निकली और जबाभी फाइरिंग के अंदर जो विर्जु सिंग जी थे ना तूसर के उनका निदन हो गया तो ये इस तरह से एक जबरदस्त ये हुआ और ये जो गोली कांड वा वहाँ पे जो इन्होंने चलाई अंग्रेशी पाईयों ने और जैपुर की फोज ने जो गोलियां चलाई तो उसकी जो गूंज है वो पूरे देश के अंदर गूंजी बीवीची ने भी समाचार को प्रसा डित किया यहां के जितने भी जो अपने समाचार पत्रें उनके अंदर इसकी खबर छपी और इवन महतमागांदी को भी पता लग सुमाचा और सुबा संदर बोज थे उनने भी इस घटना की बर्थशना की और शिकर को उन्होंने समप्रत इंदिया हमला राजा के पक्स में उनने सम्परतें दिया और उसी टाइम जो जमिल अलाल स्ट्रेट थे आप आपने बजाज का नाम सुना होगा वो उसमें किसे उतन तरदा से ना नहीं थे वो कैलकटा में थे उनको जब इस पूरी गटना का पता लगा तो वो भी शीकर आए क्योंकि वो शीकर गह रहने वाले थे तो ये जो गटना थी इसका जो बड़ा कारण था वो शीकर के अंदर फरसाशनिक और जो आंतरिक उनके मामले थे यानि गरेलू पारिवारिक थे उसमें जेपुर का अस्तक्सेप ये तो सबसे बड़ा कारण था और इस मामले के अंदर जो सबसे जो खुराफाती थे ये लोग वो एक तो कैप्टन वेब था और एक कमरलाल बाफना थे इनके बारे के अंदर जो मावीड जी पुरो ही था है उन्होंने सिकर के इत्यास के अंदर लिखाया कि कमरपाल बाफना भी एक उच्छ अधिकारी थे और वो भी कैप्टन वेब के साथ थे बलब सिकर से तनगा लेते थे और साथ में कद्दारी करते थे तो इस तरह से इन्होंने ये गटना की अब जब ये सारी चीजें आई तो उन्हों के सब गिरबदार करेंगे सब कुछ आ गया लेकिन जो जैपूर के राजा थे उन्होंने एक दल बेजा यहां पर उस दल के अंदर थे एक तो पाटन के राव साब थे और एक डिग्गी के ठाकुट साब थे एक कैप्टन चमन सिंग जी थे आई जी यंग था और एक कैप्टन वेब तो यहां शीकर में थाई तो इन्होंने राजा साब को बुलाया चर्चा करने के लिए तो राजा साब कहें यहां पर देविप्रा के अंदर एक कोठी थी मादव निवा सबतों साइद वो है नहीं ढादी गई उस कोठी के अंदर इनकी वारता हुई तो उस ताइम राणी जो शिकर की थी वो बिमार थी तो कल्यान सिंग जी ने यह का कि राणी बीमार है इसलिए मैं अभी आपके साथ कहीं चल नहीं सकता और आपको इदी कोई दिक्कत है तो यह जो भी है डिकी के ठाकुट साब बगर है वो जाकर के गड़ के अंदर जाए और राणी से मिलकर के उनका हलचाल देख लें तो उनका यह मकसद था जो आये थे कैप्टेन वेब और यह जो आई जी यंग आये थे इनोंने काई कि किसी तरह इनको अरेस्ट कर लें तो जब राजे साब वहां से उठके चलने लगे तो कैप्टेन वेब ने उनका हाथ पकड़ा तो उसी टाइम दुजोद के थे एक रा गया और उसके बाद जनताचारों तरफ हो गई अब ये वाकिए वो ये सारे अंग्रेजा दिकारी चाहते थे कि राजा साब जेपूर चलें अब राजा साब मान भी गए कि ठीक है जेपूर चलने में वारता करने में मान सिंग्जी से क्या दिक्कत है लेकिन जो शीकर की ज संका थी कि कहीं इनके साथ अन्होनी नहीं हो जाए तो राव राजा साब जब चलने लगे तो अपने गाड़ी से जब दिख ले तो जनता उनकी गाड़ी के आगे सो जाती थी कि हम तो नहीं जाने देंगे अब उनको ले जाई कैसे ये बड़ी समस्या थी तो ये देखे ज जैपूर बादमसिन की बिढ़नत होगी तो वहां पे एक जगनात पुर ही थे, तो उनके पास बंदूग थी, वो जैपूर की सेना से बिढ़ गए, और बंदले के अंदर उन्होंने भी एक दो शिफाई को मारा और वापसी जवाबी फाइरिंग के अंदर वो मारे गए, और कासली के सरदार जी थे, वो भी वहां पे बलिदान में, और एक बंदलाल जी काइस्त थे, एक नोसा जी मुसलमान थे, बनलब ये चार-पांच लोग वहां पे मरे गए, किसलिए रावराजा कल्यान सिंग जी की सुरक्षा के लिए हैं, और ये जो गटना होई, उसमें जी करते थे, तो वो रावराजा को अरिस्ट करने के लिए आते हैं, बनलब पिता एक तरफ राजा की सुरक्षा के लिए खड़ा है, और बेटा जो है, उनको अरिस्ट करने के लिए आया हुआ है, तो ये इस तरह से मतलब ये यहां पर ये पूरा गटना करम चला, तो जैस कि मैंने बताया कि ये जब गटना समाचार पत्रों में सब जगे छपी, तो जो जमला लाल जी बजाज थे वो कैलकटा थे और वो कैलकटा से यहां आए, उसके लावा से सेखावाटी कि जितने और जागिरदार थे जैसे मंडवा वाले हो गए, डून लोद वाले हो गए, तो हम सारे के सारे सेखावत एक होंगे और आपके खिलाब हो जाएंगे, ये तो समझाई रहे थे, फिर जमला लाल जी बजा जाए, उन्होंने वारता की और उन्होंने फिर ये मद्दस्त बन करके ये पूरा का पूरा मामला शेटल करवा दिया, तो उसके अंदर ये वाकि अंग्रेजों का जो बड़ा अपसर था, वो आया, और राजा साब के पास गड़ में गया, और राजा साब ने जरोके से जनता को वहां से संबोधित किया, कि मैं अपनी मर्ची से जा रहा हूँ, आप एक बार हट जाए, सांती रखिये, मैं नी चाहता कि लड़ाई जगड गए, जैपूर में, मानसिक जिसे कोई मुलाकाद वहां पर कोई वारता के लिए रुके वो, और उसके बाद वो फिर माउंट अबू चले गए, और उसके लावा, वो कई साल तक दिल्ली के अंदर वह रहा है, और पिच्छे से पिर कैप्टैन वेब ने दुनिया बर की मनम रहूंगी, और कहते हैं कि जब जमिनला जी बजाज ने महातमा गंदी से बात करी, और भी जो कॉंग्रिस के निताते उन से बात करी, उनका समर्थन भी लिया, तो कस्तूर्बा गंदी वो शीकर आई, और वो आखरके वो गड़ के अंदर गई, और रानी साहिबा को कहा कि आप यहां पर सुरक्षित नहीं है, आप गड़ छोड़ के बाहर आ जाईए, तो आपकी सुरक्षा भी होनी चीए, शांती रहे, तो रानी ने मना कर दिया कि मैं तो जिऊंगी या मरूंगी तो इसी गड़ के अंदर, मैं बाहर बिल्कुल ही पेर नहीं रखूंगी, यह मै इस बात से कोई फरक नहीं पड़ता कि मेरे साथ क्या होने वाला है, चाए मुझे कोई मार दें या छोड़ दें, मुझे कोई फरक नहीं पड़ेगा, मैं जब तक हूँ, मैं अपनी जनता के साथ रहूंगी, जनता की सेवा करूंगी, और मैं गड़ के अंदर ही रहूंगी जनता मेरे साथ है, मुझे किसी का डर नहीं है तो ये जितने भी लोग कहते हैं कि राजा लोग ये थे, वो थे, उनके खिलाब दुनिया बरगादुस परचार किया जाता है, कि उन्होंने शोर्षन किया वो किया, यदि ऐसा शोर्षन करते तो सीकर की जो जनता है, उनको बचाने के लिए आती क्या और सिर्फ राजपूत नहीं आए सारी जनता आई थी, मैंने बताया ना कि काइस्त भी मरे, ब्राम पुरोहित ने भी वहां पे जान दी मुस्लमनों ने भी दी, एक मुस्लिम लेड़ी थी, उसको तो ये लगा कि पता नहीं धनकी जुरूत पड़ जाए, तो वो इत्यास के अंदर लिखावा है कि वो पूरे का पूरे अपने गैने लेकर के पहुंच गे थी राणी के पास में किसाब ये लीजिये, शीकर के नाख नहीं कठनी चीए, तो ये बहुना ही थी राजाओं के प्रती, तो ये तो एक उदारन है कि प्रजा किस तरह से अपने राजा के साथ प्यार करती थी, शाइध आप समझ गे होंगे, क्योंकि ये जितना भी आजादी के बाद में दुश प्रचार किया गया लेकिन इत्यास के अंदर जब आप जाएंगे तो आपको ये कटना ही मिलेगी ये जो इत्यास है ये सेखावाटी का राजनेतिक इत्यास उसके अंदर भी ये लिखावा है और इसके उपर काफी जो लंबा सबसे जो प्रकास जाला है वो डाला है महावीर पुरोईत ने उन्होंने जो शीकर का इत्यास लिखा है उसके अंदर उन्होंने काफी अच्छी डीटेल से इसके उपर प्रकास डला है तो आप इन पुस्तकों को इनका मेरा इस संदर्ब समझ लिए जी के मैंने इन पुस्तकों के यह नहीं सेखावाटी का राजनितिक इत्य सीकर का इत्यास और जो मावीड जी पुरूईत की जो किताब है यह तीन चार जो किताबे हैं इनसे यह सारी स्टोरी मैंने लेकर के आपको सुनाईए साथ आपको पसंद आई होगी अगले वीडियो के अंदर हम मैं फिरी शीत्रे की कोई स्टोरी लेकर के हाजिर होंगा